दोस्तों, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैंने आपके टेस्ट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लिए हुए हैं, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगेगा। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल, सितंबर 2021 में किस राज्य ने महंगाई भत्ता को बढ़ाकर 11% करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है उत्तराखंड। तो आइए देखते हैं उत्तराखंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। उत्तराखंड का गठन 9 नवंबर 2000 में हुआ था। उत्तराखंड की राजधानी एवं सबसे बड़ा शहर देहरादून है। इसकी कुल आबादी 10 करोड़ से अधिक है। उत्तराखंड में टोटल 13 जिले हैं। उत्तराखंड की राजभाषा हिंदी एवं संस्कृत भी बोली जाती है। उत्तराखंड का राज्यपाल गुरमीत सिंह जी हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी हैं। उत्तराखंड के विधानमंडल में विधानसभा की 71 सीटें और राज्यसभा की 3 सीटें, इसके अलावा लोकसभा की 5 सीटें हैं। हमारा अगला सवाल है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है। पर्यटन से रोजगार बढ़ता है और इसलिए विश्व पर्यटन दिवस के जरिए लोगों में पर्यटन के प्रति जागरूकता लाने और ज़्यादा से ज़्यादा पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु यह दिवस मनाया जाता है। इस दिन के जरिए देश विदेशी के सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित किया जाता है। हमारा अगला सवाल है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन है? Virat Kohli T twenty cricket में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज हैं। दोस्तों, विराट कोहली भारतीय क्रिकेट टीम के टी ट्वेंटी टेस्ट और वनडे के कप्तान हैं। इनका जन्म 5 नवंबर 1988 में हुआ था। यह दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। इसके अलावा यह दाएं हाथ की मध्यम क्रम की गेंदबाजी भी करते हैं। इन्होंने test match 92, one day match 254 और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच 89 खेले हैं। इन्होंने टेस्ट मैच में साढ़े सात हज़ार से ज़्यादा रन बनाए हैं और वनडे इंटरनेशनल में बारह हज़ार से अधिक रन बनाए हैं। टी ट्वेंटी में इन्होंने अपने दस हज़ार रन जो हैं वो पूरे कर लिए हैं। इनका जो बल्लेबाजी का जो औसत है वो है टेस्ट में 52, वनडे में 59 और टी ट्वेंटी में 52 से ऊपर का है। 2006 में इन्होंने अपनी पहली श्रेणी क्रिकेट कैरियर की शुरुआत की थी। हमारा अगला सवाल है, आईटीबीपी के कमांडेंट रतन सिंह सोनल और डिप्टी कमांडेंट अनूप कुमार ने नेपाल में आठ हज़ार एक सौ तिरसठ मीटर की ऊंची किस पहाड़ी को फतेह किया है? दोस्तों, आईटीबीपी के कमांडेंट रतन सिंह सोनल और डिप्टी कमांडेंट अनूप कुमार ने 25 सितंबर को मानसलू पर्वत फतेह किया था। यह दुनिया की आठवीं सबसे ऊंची चोटी है। इस चोटी की ऊंचाई समुद्र तल से आठ हज़ार एक सौ तिरसठ मीटर है। इस पर्वतारोहण अभियान की शुरुआत 7 सितंबर को हुई थी। इससे पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में स्विट्जरलैंड के एक अभियान दल ने इस चोटी को फतेह किया था। हमारा अगला सवाल है, राजस्थान की किस मेहंदी को सरकार की ओर से जीआई टैग प्रदान किया गया है? दोस्तों, सोजत मेहंदी को हाल ही में राजस्थान सरकार की ओर की तरफ से जीआई टैग प्रदान किया गया है।
जीआई टैग उत्पाद के निर्माताओं को उच्च मूल्य प्राप्त करने में मदद करता है और कोई अन्य निर्माता अपने उत्पाद के विपणन के लिए इसका नाम इस्तेमाल नहीं कर सकता। सोजत मेहंदी के लिए जीआई का दर्जा किसानों, कारीगरों और उपभोक्ताओं के लिए समान रूप से फायदे की बात है।
दोस्तों, राजस्थान से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। राजस्थान का गठन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। इसकी राजधानी जयपुर है और सबसे बड़ा शहर भी जयपुर है। राजस्थान की जनसंख्या 6 करोड़ से अधिक है। राजस्थान के अंदर मुख्य भाषा राजस्थानी और हिंदी का भी इस्तेमाल किया जाता है। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्रा जी हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी हैं। राजस्थान के विधानमंडल के अंदर विधानसभा की 200 सीटें, राज्यसभा की 10 सीटें तथा लोकसभा की 25 सीटें हैं। राजस्थान के प्रसिद्ध स्थल जयपुर, भरतपुर, जोधपुर, सवाई माधोपुर आदि हैं। राजस्थान के सात मंडलों में कुल 33 जिले हैं। दोस्तों, हमारा अगला सवाल है, मर्सिडीज़ के ड्राइवर लुइस हैमिल्टन ने किस रेस को जीतकर अपनी सौवीं फार्मूला वन रेस जीत ली है? इन्होंने रशियन ग्रांड प्रिक्स 2021 को जीतकर अपने रेसिंग कैरियर का शतक पूरा कर लिया है। यह इंग्लैंड के रहने वाले हैं। इनका जन्म 7 जनवरी उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। यह फार्मूला वन रेसिंग के ब्रिटिश ड्राइवर हैं। यह मैकलेरन मर्सिडीज़ टीम के लिए रेसिंग करते हैं।
हमारा अगला सवाल है, हाल ही में 26 सितंबर 2021 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बेटी दिवस मनाया गया। यह प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बेटी दिवस सितंबर महीने के आखिरी रविवार को मनाया जाता है। वैसे तो बेटियों के लिए हर दिन खास होता है, लेकिन इस दिन परिवार के लोग बेटियों के साथ अपना समय बिताते हैं। माता पिता या घर के बड़े सदस्य बेटियों को उपहार देकर उन्हें खास होने का एहसास दिलाते हैं। सिर्फ बेटियों के लिए ही नहीं, सन्स डे 11 अगस्त, मदर डे 10 मई, फादर्स डे 21 जून और जहां तक कि दादा दादियों के लिए भी साल का एक दिन खास होता है। हमारा अगला सवाल है, हाल ही में भारत और उसके पड़ोसी देश नेपाल के बीच हुए संयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम था?
भारत और नेपाल के बीच हुए संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम सूर्य किरण था। इस अभ्यास में दोनों देशों की इन्फेंट्री बटालियन ने भाग लिया। इस पंद्रहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास के दौरान दोनों सेनाओं की तरफ से इस्तेमाल किए जा रहे हथियारों से परिचित होने के साथ साथ दोनों देशों की सेनाओं ने एक दूसरे के साथ पर्वत युद्ध रणनीति, आपदा सहायता, पहाड़ी इलाकों में बचाव, जंगल युद्ध, ऊंचाई वाले इलाकों में लड़ी जाने वाली जंगें और राहत कार्य दक्षता को साझा किया। इस अभ्यास से दोनों देशों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों को मजबूती मिलेगा।
हमारा अगला सवाल है, हाल ही में समुद्र शक्ति अभ्यास किन दो देशों के बीच में हुआ था? यह अभ्यास भारत और इंडोनेशिया की नौसेनाओं के बीच द्विपक्षीय अभ्यास समुद्री शक्ति का तीसरे संस्करण सुंडा जलडमरू मध्य के इलाके में शुरू हुआ। बुधवार तक चलने वाले इस अभ्यास में भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना के जहाज शिवलिक और कदमत इंडोनेशिया के जकार्ता पहुंचे। इस अभ्यास का उद्देश्य दोनों नौसेनाओं के बीच समुद्री संचालन में आपसी समझ और अंतर संचालन को बढ़ाने के साथ द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना है।